तो यहां जो हे उन्हें ग्यान पंधिट जी ने समाधी ली ती समाधी के उपरांथी इस मंदिर का निर्माण कर आए तो दोस्तों ग्यान पंधिट की कहानी आप हो वीडियो के लाश्ट में बताएंगे तब तक आप देखे इस खुबसरत गाउं को और जानिए इस गाउं की कहानी को गाउंबालों के द्वारा सबसे पहले तो भी है सभी को राम राम और अमर भाई और सुरज भाई आपका स्वागा था हमारे गाउं में आप जो है अमारे गाउं में वीजो गुनाने आए आएए हम आपको दिखा अपना गाउँ को रिशित में। हमारे गाउँ के नाम करें। वर गर्मपंचाद बैत्छली में आतार है। मुद्धशली गजिला दाश्ट गाउँ है। झाल सुरू हो जाता है। हमारे गाउँ में इन वाय यह यह 26-26 के भीच है। और जो जन सिंक्या हमेरे लिंजाती वुक्सा भईयों की इस गाउं में वो जो है 150 प्लस है जहां के जो है अधिकतर जो हमारे विक्सा भाई है वो किरसी हैं किरसी करते हैं काफी जो है मेहत करते हैं और कुछ बिजनिस भी है इस दो अत्रकारी नौकरी में है यह जो सामने बि जो मेरे साथ साथ चल रहे हैं यह हमारे सुनील भाई हैं जो कि गाउं के मुख्या के छोटे भाई है इनका जो अजो है अच्छा पाइडिशी पर कावे करते हैं तिक्षा फित्रमें भी अच्छा मुकाम दोने हासिल किया हुआ है यह सामने जो बड़ी सी बिल्डिंग है यह जो है 1961 में बनी है जो कि हमारे गाऊं के मुख्या शरी जो हमारे पूरुबज सबसे मुख्या थे शरी देवी सिंग जी उनके नाम से बनी हुई है जो हमारे परदादा थे यह जो है अगए अगर कुछ भी चोरी चकारी यह कुछ भी जराइज जबड़ा हो जाए तो कोई भी पुलिस प्रसासन उनकी बिना परमिशन के हमारे गाऊं में एंटी नहीं होती थी जैसे हर गाऊं में एक देवी का इस्थान होता है क्या यहां पर भी है हां जी हां हमारे जो गाऊं है पूरा गाऊं के दक्षिन शोर यान की बुक्षारी में देवी थान है जो हम आपको थोड़ी दिन में दिखाएंगे और यह हमारे गाऊं का महिला उत्थान की अंदर है यहां जो कोई भी क्याम पाता है तो यहीं पर जो है उनको प्रस्क्षिन दिया जाता है देखे कुतना सुंदर गाऊं में यहीं देवी देवता बिराजमा रहते हैं और बहुती सच्चे मन से यहां पूजा पात की जाती है आए दोस्तो हम दिखाते हैं आपको एक मंदिर जो की गाऊं करी में प्रवेश करते ही शुरू है और वो मंदिर है हमारी काली माता के नाम से बहुती सुप्रिसिद और विख्यात मंदिर है कि आए आपको दर्सन पराते हैं काली माटा मंदिर की हम पहुंच चुके हैं काली माता मंदिर के पास यूकि एक सूप्रस्जड और सूप्रक्षियात मंदिर यहां जो likelihood पूजया अर्च में में जिसकी जो व्यक्ति यहां जो है मन्नत मांगने आते हैं उनकी जब मन्नत पूरी हो जाती है वो काली माता के यहां आके तरसाद चलाते हैं और बंजारी का आइजन करते हैं और यहां जो भी सच्चे मन्ते दिल से स्रद्धाते मन्नत मांगता है उसकी जो है मातरानी पूर करते हैं. आए अब हम ठोला इसके इतियास के बारे में आपको बताते हैं. यह मंदिर जो है, बहुत पुराना मंदिर है. हमारे दादा-परदार्दा भाज़ा करते हैं, यहां बाबा हुगा करते हैं ज्ञान नाम से, उनका नाम था ज्नान पंढिट बाबा. उन्होंने जो है समादी ली थी यहाँ पे उसी समादी की उपरांथ जो है यहाँ माता जी की मूर्ती की स्थापना हुई थी पहले आपने देखा होगा यहाँ चारो तरब बहुत साफ सफाई है लेकिन जब मैं छोटा था मुझे होस है कि यहाँ जो है नदी पहले बहुत बड़ी थी अब जो है नदी जो है जैसे कि आपको पता है संसाधन नहीं आ गया है तो नदी का जो है अश्टिद्वे खतम होने की कगार में है आई आपको दिखाते हैं गाउं की कुल देवी का मंदिर जो की गाउं के दक्षिन शोर में पिस्ति थी देख देखान मंदीर, और हम पहुच चुक है ओर मंदिर और देखो कितना हरा वरा है चारो तरप से जिसमे घान की फटाल है हरियाली है और बीच में आर्सिस की रोट है और भहुती भव्वय और सुन्दर ये मंदिर है आएव आपको दिखाते हैं और जानते हैं इस मंदिर के बारे में तो दोस्तो देखिए हम मंदीर बाचुके हैं इस तरह के मंदीर होते हैं और जानते हैं जो यहां के पधान है मुख्या वो तो हमें नहीं मिले उनके भाई मिले हैं आईए पूछते हुनी से इस मंदीर के बारे में इतनίο करो कि ये पाझने सलंग वहार प्राइब्राजमान है और दो हाद परणenteитель आपको दिखाते मैं छेक्डुच мिले पीज्ग दिखाते हैं और ऐक उर्येये और double चे कह करें वहां और आप देख सकते हैं कि सामने यहे है यह विशाल पाखरक्रत से जिसे हम साकरिया देटा भी कहते हैं जिसमें जैसे की किसी मनत पूरी होती है तो एक साकर बोलते हैं तो उसको यहाँ पे गढ़ा दिया जाता है तो सुनेर जी ये जो मंदिर है ये कप से है ये मंदिर हमारा तभी से बनाया गया है जब से ये हमारा गाओं का विस्तार हुआ था तभी से है ये मंदिर हमारे गाओं में इस मंदिर को इसलिए बनाया गया है ताकि जो गाओं की दिक्कते जो गाओं में दिक्कते ना सके जैस यह हमारी जो देवी है इसका भी बहुत बड़ा योगदान है क्योंकि इसमें जब यह महामारी बीमारी आईती करोना वाइरस तो उस समय इस मंदिर में भूजा पार्ट की गाते थी इसका में कारण यह है कि इसे हम आज भी निबा रहें और इन्होंने पूरी राओं की रक्षा की तो सुन्री जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने हमें समय दिया तो एक बार जोड़े चोड़ से बोलो बाल सुन्री भाईया की जै राज जगत देप की जै पुक्सा समाज की